नमस्कार सभी दर्शुपों का स्वार्टत है आज के इस लाइड में आज हम चरचा करने जा रहे हैं पड़ोसी देशुर है पाकिस्तान में पुरोर प्रधान बंद्री पाकिस्तान के इjähr सं़ाथ बन रहे हैं पाकिस्तानलों का स्वर्फों उससा दो दिख रहा है जो इस तरह से आप जम्लम की घट नाएं और अस्खिरता और साथ ही अगर रीजन की बात करें तो पाकισतान में जो हालाव बन रहे हैं उसका पूरे रीजन पर याशार हो कैसे उसमें चीजस की क्या भूमिका उसकती है तो इस सभी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद थे अब इस पूरे घटना क्रम को किस तरह से देखे हैं आफिक मैं तो समझता हूं बहुत ही अप्रत्याशित है बहुत ही अनेक्सपेक्टेड़ था और जो कुछ भी हुआ है बड़ा ही अन्प्रिसिडेंटेड हुआ है देखे दो चीजें है इसमें एक तो वहां की जो सरकार है शाबाथ शालीक की सरकार है वो काफी समय से अ इम्रान खान को घरिफतार करने के उसमें थी उन्होंने बहुत सारे प्रियास भी किये वहां पर पॉलीस को भेजा बहुत मारी परन्तु जो इम्रान खान की पार्टी है पाकिस्तान तह्तरीक इनसाफंफ वहां के जो निश्कासित कर दिया गया था सरकार से हटा दिया गया था और यह शहबास शरीफ के सरकार आई थी और तब से लेकर अब तक अगर देखा जाए तो मेरे विचार से करीब इमरान खान के विरुद करीब सो केस दायर हो चुके हैं, ज्यादातर तो यह करॉप्शन केस हैं, और election commission के विरुद तो बहुत प्रकार के केस हैं करीब 100 केस हो गए हैं और परंतु ये बात है जो इमरान खान की popularity देश में बहुत ज्यादा हो गई है सबसे ज्यादा हो गई है तीसरी बात इमरान खान चाहते हैं जो वहाँ पर elections हो जल्दी elections हो एक तो जो प्रांथ हैं पंजा पर उनकी सरकार थी उन्होंने अपनी सरकार को पीटी आई की सरकार को कहा जो आप इस्तीफा दे दीजिएगा जिससे की एक प्रेशर बनाया जा सके शहबास शरीप पर जो जल्दी से चुनाब किये जाएं खाइबर मख्तूरपा में इनकी सरकार थी पीटी आई की वहां भ स्प्रीम कोट है वो काफी हद तक देखा जा रहा है जो इमरान खान के का साथ दे रहा है वहां के जो प्रेजिडेंट हैं वो इमरान खान का साथ दे रहे हैं तो इस हालात में इमरान खान पिछले एक साल से या उससे थोड़े से पहले जब वो सक्ता में भी थे तब से वो पाकिस्तान आर्मी के विरुद बहुत ही जहर उगल रहे हैं वो ये कह रहे हैं जो तब के जो आर्मी चीफ थे जनरल कमर वाजवा वो अमरीका के साथ मिलकर उनको सब्ता से हटाना चाहते थे और ये जो उनका है किवायद है आर्मी के विरुद पाकिस्तान सेना के विरुद वो और ज्यादा पिछले एक साल में बढ़कर आगी है पहले देखिए ये ध्याम रखना होगा जो वहां की आर्मी यही कहा करती थी जो अगर पाकिस्तान की सुरक्षा कोई इंस्टिकूशन कर सकती है तो वो पाकिस्तान की आर्मी है दूसरी बात जो आर्मी कहती थी जो पाक उनका लाइफस्टायल भी बहुत ही लाविश था बहुत ही ऑपिलेंट था बहुत ही उनके हाथ में पावर थी और परन्तु पिछले एक साल से जब इमरान खान आर्मी के विरुद इतना वो कहने लगे हैं जहर उगलने लगे हैं तो आर्मी की जो प्रेस्टीज है जो क्ला अबतारी है वो इस सब के परिपेक्श में देखना पड़ेगा वहां की आर्मी के आईएस पी आर उनके जो इंटर सर्विस पाबिक रिलेशन डिपार्टमेंट ने उन्होंने कहा जो इमरान खान ने एक आर्मी के अफसर के विरुद जो इल्जाम लगाया हैं वो सरासर बे उनको ले जाया गया वहां पर पाकिस्तान इसलामबाद हाई कोर्ट में तो वहां से पाकिस्तान रेंजर्जर्स जो की एक पाकिस्तान पारमिलिटरी फोर्स है उन्होंने जबरदस्ती जाकर उनको गिरफतार कर लिया और ले गए मेरे विचार से वहां की जो आर्मी है या स सोचना था जो इमरान खान को अगर जेल में बंद कर दिया जाएगा तो कुछ समय के लिए तो उनके जो सपोर्टर्स हैं वो सड़कों पर उतर आएंगे प्रोटेस्ट करेंगे दंदा करेंगे वाइलेंस करेंगे पर हम तो बहुत जल्दी उस उनको वो शांत कर लेंगे और फिर एक बारी अगर इमरान खान अंदर चले गए तो किसी प्रकार से उनकी पार्टी को या इमरान खान को खुद बैंड कर दिया जाएगा इलेक्शन लडने से वगएरा तो अभी जो इलेक्शन होने वाले हैं अक्टूबर में तो उसमें ये जो शेबाज शेरीफ साथ की पार्टी है या पाकिस्तान टीपल्स पार्टी है जरदारी की पार्टी है वो फिर अपना इलेक्शन लड़ेंगे जी जाएंगे तो ये सब मेरे ख्याल से उनका कैलकुलेशन रहा है ऐसा नहीं कि जो वहां के कोई पहले प्रधानमंत्री अरेस्ट नहीं हुए हो अभी नवाजशरीफ अरेस्ट हुए थे उससे पहले जागारी अरेस्ट हुए थे और भी प्रधानमंत्री अरेस्ट हुए है परन्तु इस प्रकार का रिस्पॉन्स और कंटीनूइंग यह बिल्कुल की पहले नहीं देगी तरही है। बहुत ज्यादा ही यह कहा जाता है। इस समय जितने ही नेता हैं उन सब में इम्रान जन्ता की नब्स को समझते हैं वहाँ पर और उनकी पॉपलारिटी बहुत ज्यादा है। सुप्रीम कोट के द्वारा भी वो दबाव डालने का उन्होंने प्रयास किया है। तो यह तो बिलकुल ठीक बात है जो अगर चुनाव होते हैं और पहले भी अभी जो चुनाव हुए थे उसमें उनकी जो पार्टी है पाकिस्तान तहरी के इंसाफ उसमें बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था। तो वो तो चाहते हैं जो इलक्षिंज जल्दी से जल्दी परन्तु जिस प्रकार से अब दू चीज़े इसमें समझनी होगी एक तो क्या जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं क्या ये केवल उनकी पार्टी के हैं पाकिस्तान तहरी के इंसाफ ने या ये आम जिनता भी है या आम अवान भी है क्योंकि ये समझना पड़ेगा जो वहां की पाकिस्तान के जो खालात हैं बहुत ही खराब हो गए हैं वहां पर इंफलेशन इतनी बढ़ रही है वहां पर चीज़ें नहीं मिल रही है आटा नहीं मिल रहा है हम सब ने वह तस्वीरें देखी हैं वहां पर जो हर चोटी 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 चीज़ के लिए वहाँ पर सड़कों पर दंगा फसाद होता है, लड़ाई होती है, कितनी बेसिक कंज्यूमर आइटम्स की वहाँ पर कितनी कमी हो गई है. तो इसी लिए इमरान खान के साथ भी लोग इतने ज्यादा मेरे मिचार से आगए हैं, क्योंकि वो देख रहे हैं, जो सरकार उनके लिए कुछ भी नहीं कर पा रही है, और इस सरकार को एक साल में, ये नहीं कि जो हालात इस से पहले कोई बहतर थे या अच्छे थे, परन्तु इस सरकार के आने के बाद, शहबास शरीफ के आने के बाद, तो वहां के हालात और भी खराब हो गए हैं, और अंतराश्ट्री इस तरह पर भी आप देखिए, आईमेफ ने अभी तक लोन दिया नहीं है, उनको और जो साओधी से, यूएई से, उनको जो थोड़े से लोन मि हैं, और कुछ जो है, आम जंता भी आकर मिल गई है, क्योंकि वो भी कह रहे हैं, जो what do we have to lose, और हमें सरकार के विरुद्ध हमें काम करना चाहिए, जिससे कि अगर इमरान खान आ जाते हैं वापस सब्का में, तो शायद वो कुछ, he'll be able to do something different, दूसरी बात है, जो जिस प्र है अपने को प्रोटेक्ट करने के, और वहां पर लाहॉर में कोर कमांडर के घर पर, परसनल हाउस में, वहां पर चले गए हैं, वहां पर तो कोर किया है, आगजनी की है, उसको जला दिया है, उसको प्रोटेक्ट करने पूली भी कोई नहीं, वहां पर ज्यादा पौज नही है जो यहां पर बहुत ही ज्यादा भावाल उत्तर खड़ा हो रहा है बहुत ही ज्यादा ऑपोजिशन है उनके विरो और दूसरा यह समझा जा रहा है जो शायद उन्होंने एक मौका दिया जो यह जो आपने कहा शुरू में जो पांसरे सिक्यूरी है उन्होंने मौका दिया जो यह तोड़ पोड़ करें जो यह आगजनी करें और उसके फिर कानून के अंतरदर्द उनको रेस्ट किया जाए जो भी इसमें इंडल्ज कर रहे हैं जो भी इसमें इंवाल्ड है पीटी आई को फिर किसी तरीके से पार्टी को बैंड कर दिया जाए जिससे कि वो आगे आते हुए इलेक्शन में वो कंटेस्ट नहीं कर पाए तो यह बड़ी कंस्पिरिसी थेओरी भी हो रही हैं परंतों यह बिल्कुल ही ऐसा जैसे मैंने कहा अप्रत्याशित है जो कोई पाकिस्तान में वहां की आर्मी के विरुद हो और यह केवल ना इस्लाम अबादर लहोर में नहीं हो रहा है यह पेशावर में हो रहा है यह कराची में हो रहा है मुटार में हो रहा है घुजनावाला में हो रहा है सब अपद्राव हो रहे हैं आर्मी के विरुद मांपर उनकी जो वहेकल्स हैं वो जलाए जा रहे हैं जो उनके परसनेल हैं उनके उपर हमला किया जा रहा है तो यह तो बिल्कुल ही unexpected और unprecedented है तो यह हमें देखना होगा जो आगे चलते हुए इसका यह कैसे सरकार इसको control कर पाती है और आखरी बात मैं इसमें यह कहूंगा जिए भी बहुत ही अचंबे की बात है जो यह सब जो हो रहा है तो इस समय शहवाज शहरी जो प्रिधान मंत्री है वो वहाँ पर थे लंडन में थे वो वहाँ पर गए थे किन चाल्स भी थर्ड की coronation के लिए और फिर उन्होंने अपना वहाँ पर दौरा एक दिन के लिए बढ़ा दिया था आपने देखा है जो हमारे उपराश्पती गए थे वहाँ पर वो तो कल वापिस भी आ गए और यह जो पाकिस्तान के प्रिधान मंत्री जहां पर इतना ज्यादा उनके अपने दे होगी और आगे क्या किया जाए उसके बारे में कुछ निड़न दे जाएंगे जी अमबेस्टर अशुक सचनहार जिस तरह कहा जाता है कि पाकिस्तान में जो सरकारी चलती है वो आर्मी की सपोर्ट से ही चलती है शेह इमरान खान सक्ता में आए तो भी आर्मी का सपोर्ट है शेहबास शरीफ की सरकार की बात करें लेकिन इस समय जनता जो है वो नाराज है आर्मी से भी पाकिस्तान की सेना से भी और शेहबास शरीफ की सरकार से भी ऐसे में इमरान खान की जिस तरह से गिरफतारी हुई उससे क्या ऐसा लगता है कि उनका कदब और जादा बढ़ जा कि वहां की पॉलिसी को डिटर्मिन करती है या उसकी जो फूचर है उसको डिटर्मिन करती है दो थी एज एक आर्वी के अला और एक अमेरिका ये तीन चीजें हैं जी वहां के लिए बहुत महत्वकूर्ण हैं अब अमरीका के साथ तो उनके संबंध इतने अच्छे रहे नही उसकी जगए तो मेरे विचार से धीरी धीरी करके चीन ने ले भी है चीन का वहां पर बहुत ही ज्यादा प्रभाव है बहुत ही ज्यादा वहां पर इंफ्वेंस है अब जहां तक बात है इमरान खान की अगर उनका कद्र है वो आगे बढ़ेगा और ज्यादा बढ़ा होग तो यह देखना होगा जो वहां की आर्मी वहां की सरकार कैसे इसको आगे इस सारे जो हाथसा है इसको कैसे आगे नेकल जाती है अगर जैसे अब इसमाबाद हाई कोंट ने उनकी अरेस्ट को लीगल बताया है और अभी जो सुप्रीम कोंट ने भी कहा है उनके विरुद जो case है वो जो पकिस्तान पी की आई के जो case था उसको Ukraine कर दिया है उसको खारिज कर दिया है मतलब इनका जो है अब इमरान खान जेल में रहेंगे और उनकी जो custody है वो एन एबी-K princip of देदी गई है नाशनल accountability bureau को देदी घई है तो देखे कुछ समय के लिए तो अब इमरान खान जेल में रहने वाले हैं, हील बी आउट ओफ सर्कुलेशन, आज उनके जो और कुछ नेता हैं, जैसे शाममोद कुरेशी हैं, उनको भी गिरफतार कर लिया गया है आज दुपहर को, और मेरे विचार से और भी जो फाद चौ कोई बिलकुल लीडरलेस हो जाए ये जो लोग है, पीटी आई के, और इसलिए ये जो आपोजिशन उनका चल रहा है, वो इसको आगे नहीं ले जा पाए, तो अगर ऐसे हालात होते हैं, तो फिर असेस्मेंट मेरे ख्याल से, आर्मी का और सरकार का यही है, जो ये आपोज जो मिसाले रही है, जब भी प्रोटेस्ट हुए है, वेन दी में प्रोटेगनिस्ट इस आउट ऑफ दी सीन, तो फिर ये वाले जो प्रोटेस्ट हैं, ये खतम हो जाते हैं, परन्तु आगे देखना होगा, क्योंकि इस बारी बहुत चीजें ऐसी हुई हैं, जो नहीं हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें होई हैं, जो पहले नहीं हुई हैं, तो इसलिए हमें आगे चलते हुए, मेरे ख्याल से आगे कि 24-48 धंटे बहुत ही महत्वपून होंगे इसमें, देखने के लिए जो आगे वहां की राजनीती किस और तक बट लेगी हैं, तो काफी आर्थिक अस अस थिरता है, अब इस तरह से सड़कों पर भी अस थिरता है, इस तरह से बावाल है करांची से लेकर खवेचा तक पाकिस्तान में जनता में बहुत रोश है, इंफ्लेशन बहुत हाई है, और जिस तरह आपने जिक्र किया कि कहा जाता है हमेशा की जो ट्रिपल ए से पाकिस देखिए मेरे विचार से अमरीका का पर्टिकलर नी और जो वेस्टन वर्ल्ड है वो भी और चीन भी मैं समझता हूं वो भी वो चाहेंगे वहाँ पर ओर्डर रिस्टोर हो, वहाँ पर लौ एंड ओर्डर फिर से उसकी स्थिती वापिस को और ये जो आगजनी हो रही है औ बड़ा तस्वीरें हम सब ने देखी हैं, वहाँ थी भयावे तस्वीरें हैं वहाँ पर, कितना ज्यादा वहाँ पर जामाल का नुक्सान बो रहा है, आज तो खबर है जो करीब ओफिशल फिगर्स जो दिये जा रहे हैं, वो है जो करीब पंदरा लोग मारे गए हैं, वो क सबके लिए बहुत ही चिंता का विशह है और सभी देश चाहेंगे, भारत भी चाहेगा जो वहाँ पर स्थिरता कायम हो, परंतु ऐसे लग रहा है जो सिविल वार के कगार पर आकर खड़ा हो गया है पाकिस्तान, और या तो मार्शल लॉग लगेगा, या तो मैंने कुछ अपने जानने वालों से बात की है, वो कहते हैं जो पाकिस्तान Dysintegration की छोर पर खड़ा है, वहां पर अलग अलग जैसे बलोचितान हुआ, सिंध हुआ, खवर पक्तुन पर पञचाब, यह अलग अलग भी हो सकते हैं, वो नजारा वही देख रहे हैं जो की 1971 में दिसंबर में इस पाकिस्तान और भंगले देश में गवाता है हालात वो देख रहे हैं वही जो शेख मुझीब और रहमान बहुत ही popular leader थे उनको बंद कर दिया गया और यहां भी इमरान खान बड़े popular leader है उनको भी जेल में डाल दिया गया है तो मतलब कुछ भी हो सकता है डिसंटेग्रेशन हो सकता है और मार्शल लौ आ सकता है परन्तु अगर मार्शल लौ आता है पुर्ण माजी तो मैं यही कहूंगा जो इस बारी आर्मी के लिए इतना आसान नहीं होने वाला है हमेशा जब भी आर्मी कंट्रोल लेती है अपने हाथ में उसके लिए बहुत ही आसानी से हो जाता है विकाज पीपल आर यूजड टू आर्मी टेकिंग ओवर अब 75 साल हो गए है पाकिस्तान की आजादी के अभी तक एक वहां की इलेक्टिट गावर्मेंट ने अपना पूरा पांच साल का टेन्योर पूरा नहीं किया है यह हालात है वहां पर अमेशा उनको आर्मी द्वारा हटा दिया जाता है परन्तु इस बारी ऐसा लग रहा है क्योंकि लोग सड़कों पर उतर आये हैं और ऐसी उनके ऐसे हालात हैं ऐसी कारवाई कर रहे हैं इतनी प्रोटेस्ट वायरेंट प्रोटेस्ट हो रहे हैं जो इस बारी आर्मी के लिए आसान नहीं होगा और को रीस्टाइश करना पाकिस्टान की आर्मी के लिए भी बड़ी चुनौती होंगी जो हाला पाकिस्टान में बन रहे हैं और आपने बड़ी बात की कि इस इंटिग्रेशन की स्थिती की तरफ भी जाता हुआ दिख रहा है पाकिस्टान तो अगर हम बात करें रिलिजियस एक्स्रमिस ग्रूप जो है यह भी आशनका जदाई जा रहे हैं कि वो भी अक्टव हो सकते हैं रिजिन के लिए वो भी खत्रा बन सकते हैं जी आप ठीक कह रहे हैं देखिए डिलिजिस एक्स्टीमेस ग्रोप्स फंडमेंटलेस ग्रोप्स दे आर ओल्वेज अध्रेट तो दो चीज़े हैं इसम टालिबान पाकिस्तान लश्कर जंगवी वगएरा जो की पाकिस्तान की इस्टैबलिश्मेंट और आर्मी के विरुद्ध काम करते हैं जो कि वहां से अफगानिस्तान में उनकी बैसे हैं वहां से वो अटक करते हैं और बन कॉइट एफेक्टिव पिछले कुछ महीनों में जब से अफगान तालिबान ने वहां पर काबल में अपना कंट्रोल किया है, तो तब से टीटीपी ने बहुत ऐसे अटैक्स किये हैं, पाकिस्तान की सरकार के विरूद, चाइना के जो वरकर्स हैं, जो चाइना पाकिस्तान एकनॉमिक कॉरिडॉर में वो जो शामिल हैं, उनके विरूद, बलोच लेवल, बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी, भो भी पाकिस्तान की आरमी के विरूद और सरकार के विरूद धाम करते रहे हैं. कुछ ऐसे ग्रूप हैं जो की पाकिस्तान ने खुद पाकिस्तान की आरमी और I.S.I. ने उन्होंने खुद उनको पालपोस्टर बड़ा किया है, जो जब इनको हम प्रयोग करना चाहेंगे भारत के विरोध और वो करते रहे हैं जैसे अभी भी चाहे वो रजोरी में अटैक हुआ हो जिसमें हमारे पांच सेने चहीद हो गए पांच माई को उससे दीज दिन पहले पुंच में ऐसा आतंकवादी हमला हुआ है यह सभी जो ग इसकी गूल bullish कर सकता है पाकिस्तान की जो आरमी भारत के विरोध जिसकी यहां पर अगर कोई ऐसा हाधसा करते हैं कोई कारणामा करते हैं तो कुछ औह देखेंगे अपनी जनता की archive को divert करने के लिए जो भारत से अगर कुछ इसका रिस्पॉंस आता है तो वहां की आर्मी ये भी कह सकती है जो अब हमारा जो देश है वो खत्रे में है भारत से खत्रे में है तो हम पूरे देश को साथ में मिलकर इस जो त्रेट का है इसका हम को सामना करना चाहिए तो कुछ ऐसा भ वहारे में सतर्क रहना पड़ेगा जो वहां से किसी भी प्रकार का कोई ये टेरिस्ट अटैक अगर आता है उसको फॉयल कर दिया जाए एक तो महां पर खालात ऐसे खराव हैं दूसरा भारत के पास अभी जी ट्वेंटी की प्रेजडेंसी है और हम नहीं चाहते जो कोई ऐसा अंटुवर्ड इंसिडेंट हमारे देश में किसी भी जगा पर हो तो इसलिए हमको अपनी जो सतर्कता है उसको और बहुत ज़्यादा बढ़ानी होगी जी तो पाकिस्तान की आर्मी कई हथ घंडे अपना सकती है इस पूरी सिती को देखते हुए और ऐसे वे अगर हम वाप इस पॉलिटिकल सिच्वेशन पर आना चाहिए और जिस तरह आपने जिक्र किया कि जब शहबास शरीफ लेंडन गई तो हो नवास शरीफ से मिल कर आये हैं और ये भी कहा जा रहा है कि अंडर स्टानिंग बन गई है पाकिस्तान आर्मी और नवास शरीफ के पीश में एक त जिसको सपोर्ट मिलता है या जो पाकिस्तान की आर्मी की पसंद का होता है वो इस अधा में आता है पाकिस्तानी जी अभी तक तो हाला किये थे यही मैंने कहा जो अभी तक हाला किये थे पर आगे क्या होने वाला है वो इस पर निर्भरों होगा जो ये प्रोटेस्ट वगर और दोनों इम्रान खान के विरुद्ध हैं क्योंकि दोनों के लिए इम्रान खान की जो popularity है that is a threat to their existence वो दोनों के विरुद्ध इम्रान खान बोलते रहें तो इसलिए both of them will work together will act together इम्रान खान जिससे की इम्रान खान की popularity आगे नहीं बढ़ पाएं वो elections में participate नहीं कर पाएं तो इसलिए आगे चलते कोई तो बहुत ही uncertainty का माहौल है क्योंकि इस बारी पाकिस्तान उस मुकाम पर पहुँचा है जहां पर पहले कभी नहीं था तो इसलिए आगे क्या होता है क्या होने वाला है वो अब देखना होगा हाला की पाकिस्तान बहुत ही मुश्किल मंजर से पहले भी गुजरा है परांतु आज के हालात मेरे विचार से पिछले पचास साथ साल के अगर हालात उको देखा जाए तो उससे बिलकुल ही अलग है तो इसलिए आई तो वेट एंड वाच एंड सी भारत को जैसे मैंने का बिलकुत सतर्क रहना पड़ेगा एक और मुगदा जो जिसके बारे में हम फोड़ा सा एक छोटी टिपनी मैं कर सकता हूं वो है जो पाकिस्तान उसके पास नूकले वैपन हैं और उसकी सिक्योरिटी भी बहुत ही एहम है जो यह नहों जो वो कहीं किसी टर्रिस के हाथ में पड़ जाएं तो यह सब तो पहले बाते हो चुकी है अमरीका और पाकिस्तान की जो एड्मिनिस्टेशन है उनकी जो सिक्योरिटी है सेफटी है उन्होंने ध्यान दिया हुआ है परंतु फिर भी इसको इस समय अंडरलाइन करने की एंफसाइस करने के आवशकता है जो यह भी एक बहुत बड़ा रिस्क और थ्रेट हो सकता है जिसके लिए यह नहीं है जो तयार रहना चाहिए परंतु यह जिस भी इंटरनाशनल और्ग जी तो बहुत अस्थिरता का अनस्ष्टता का मौहल है पाकिस्तान में आर्थिक सिती तो पत्तर हो ही चुकी है काफी और साथ ही अब जिस तरह राज़ने encourage खालात बन रहे हैं और जिस तरह सड़कों पर लोग है जनता में जो आप रोश है जनता में जो रोश है और जिस त कि फाति वाध्य हाथ ना लग जाए कि गलत हाथों नेना पड़ जाए। सब रिजन पर की देश इस इस पर नजर बनाया होई हूं भारत इस पर नजर बनाया हो अग्य कि कि से票 बदल रहे Jaime इसे पाकिस्तान में आपके?」раж ぁ kuenden पन नहीं?द स्य कुल हो रहा है बहुत ही तीजी से हुआ है बहुत ही जल्दी हुआ है अभी करीब कल तीन बजे दुपाहर को अमरान खान को गरफतार किया गया अभी करीब चप्वेश सताइस भंटे हुए है परन्तु पाकिस्तान का जो अंदरूनी नक्षा है एक गम बिलकुल की बदलता हुआ नजर आ रहा है जो हमारी अपनी सिक्यूरिटी सेफ्टी स्टिबिलिटी पर कोई इसका दुप्रभाव नहीं पड़ता है मुझे पूरा कॉंदेंस है जो आर सिक्यूरिटी फोर्सेश इन लीडिशिप इस वेल एक्विप्ट विद विद्वारत को नजर बनाय रखनी होग पूरे हालाग पर भारत नजर बनाय रखे हुए है और साभधानी परती होगी अपने बॉंडर्स पर भी इस तरह से हालाग बदल रहे हैं तेजी से पाकिस्तान में बहुत बहुत शुक्रिया एमबेस्टर अशुक सचिनहार हमसे बाश्रीत करने के लिए पाकिस्तान के हाल पर बिस्तार से चुछा कर दीए धन्यबाद